हेलो गाइस, आज के वीडियोस में हम बात करेंगे भारत की वास्तुकला के बारे में। तो गाइस, चार या पांच प्रकार की वास्तुकलाओं के बारे में आज हम बात करेंगे, जिनमें से पहली है नागर शैली। तो ये गाइस नागर शैली जो है उत्तर भारत में पाई जाती है और नागर मंदिरों की दो विशेषताओं की अगर हम बात करें तो यह है योजनाओं में। पहली विशेषता है योजना के बारे में, तो मंदिर एक वर्ग है जिसमें प्रत्येक पक्ष के मध्य में कई स्नातक किए गए अनुदान होते हैं जो प्रत्येक पक्ष पर पुनः परिवेक्षित कोणों की संख्या के साथ एक क्रूसीफॉर्म आकार देते हैं। ऊंचाई की अगर बात करें तो ये एक सिरका यानी टावर धीरे धीरे उत्तल वक्र के अंदर की ओर झुकाव करता है। सेकंड है गाइस प्रतिहार, जो कि उज्जैन के आसपास के क्षेत्रों में दिखाई देती हैं। ये आठवीं और नौवीं शताब्दी के आसपास दिखाई देती हैं। ये गाइस गुज्जर प्रतिहार वंश वाले जो साम्राज्य थे तो उन्होंने इसको प्रारंभ किया था। तो पहला एग्जाम्पल हम देखें तो महाकालेश्वर मंदिर, जो कि भारत की बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है। और इसके बाद काल भैरव मंदिर में स्कंद पुराण और एक उल्लेख मिलता है, तो यह भी गाइस जो कि उज्जैन में ही स्थित है। इसके बाद महा मंगलनाथ मंदिर, जो मत्स्य पुराण के अनुसार मंगल का जन्म स्थान माना जाता है। तो गाइस यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, चाहे आप MP POLICE की तैयारी कर रहे हो या फिर CHSL की, तो यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन निकल सकता है। बाद में बात करें तो पाल वंश, तो जो पाल शैली है गाइस ये बंगाल और बिहार के क्षेत्रों में दिखाई देती हैं और ये जो आठवीं और तेरहवीं शताब्दी के मध्य इसको देखने को मिलता है। पाल और सेना शासकों के अधीन बंगाल और बिहार में फूल फला फूला। इसके बाद नालंदा इसका सब सबसे सक्रिय केंद्र था, जिसका स्वभाव नेपाल, म्यांमार और यहाँ तक कि इंडोनेशिया तक फैला हुआ था। इसके बाद जो है चंदेला, जो कि बुंदेलखंड के आसपास क्षेत्रों में दिखाई देती हैं और दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास इसको दिखाई देती हैं अच्छी तरह। यह खजुराहो की अपनी आकृति और कामुक मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। इन बाईस सॉरी बाईस मंदिरों मूल पिचासी में से को दुनिया के महान कलात्मक आश्चर्यों में से एक माना जाता है। खजुराहो मंदिर 950 से 1050 ईस्वी से 100 साल की छोटी अवधि के भीतर बनाए गए थे। इसमें कंदरीय महादेव मंदिर खजुराहो मंदिर में सबसे बड़ा और सबसे सुंदर मंदिर है। इसके साथ ही विश्वनाथ में शिव मंदिर और चतुर्भुज में विष्णु मंदिर, खजुराहो में अन्य महत्वपूर्ण मंदिर भी शामिल है। इसके बाद जो है गाइस द्रविड़ शैली, जो कि दक्षिण भारत में दिखाई देती है मूल रूप से। तो दक्षिण शैली जो कि द्रविड़ शैली के मंदिर में लगभग निम्नलिखित चार भाग होते हैं। पहला भाग होता है प्रधान भाग, जो कि मंदिर को ही विमना या विनाम कहा जाता है। इसके बाद यह हमेशा योजना में वर्गाकार होता है और एक या अधिक कहानियों की पिरिडी पिरामिडा नुमा छत से घिरा होता है। इसमें वह कक्ष होता है जहाँ देवता की छवि रखी जाती है। इसके बाद पोर्च या मंडप जो हमेशा कक्ष को कवर करते हैं और पूर्वीव्रत होते हैं। गेट की बात करें तो गेट पिरामिड या गोरूप जो चतुर्भुज बाड़ों के प्रमुख विशेषता हैं जो कि अधिक उल्लेखनीय मंदिरों को घेरते हैं। खंबे वाले हाल या चाल्टूस विभिन्न उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली चौदियाँ और इन मंदिरों की अदृश्य संगत हैं। अब बात करेगा इस हमारा जो अंतिम है वेसर शैली, जो कि डेक्कन क्षेत्र में दिखाई देती है, वेसरा नागर और द्रविड़ मंदिर शैलियों का एक संयोजन है। तो गाइस हमारा जो अंतिम पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपका एग्जाम के लिए निकल सकता है। वेसरा नागर और द्रविड़ शैली के जो मंदिर है उसका संयोजन किस शैली में दिखाई देता है, तो यह है गाइस वेसर शैली। तो I hope आपको वीडियो जो है पसंद आया होगा। तो मिलते हैं ऐसी लेटेस्ट वीडियोस के साथ, तब तक धन्यवाद।